हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ Matka kulfi की recipe, जो बच्चों को तो पसंद आती है, बड़ों को भी काफ़ी पसंद आती है। और इसे बनाने के लिए हमें कोई भी क्रीम की ज़रूरत नहीं है, ना ही मलाई की ज़रूरत है। बहुत ही कम चीज़ों से बनाएँगे, मतलब जो हमारे घर में सामान रहते हैं ना डेली यूज में, उसी से बनाएँगे। अब देख रहे हैं कि कुल्फ़ी कितनी क्रीमी बनने वाली है। तो चलिए देखते हैं हमें कुल्फ़ी बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर मैंने आधा लीटर दूध लिया है। मैंने यहाँ पर पैकेट वाला दूध लिया, फुल फैट क्रीम वाले जो आती है ना, मैंने वो लिया है। और ये कच्चा दूध है, पहले हम इसे बॉईल कर लेंगे अच्छी तरीके से। एक उबाल आने के बाद हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो देखिए दूध बॉईल हो गया है। अब इसमें चीनी डालेंगे। मैं यहाँ पर आधा कप चीनी ले रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप थोड़ा सा चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा कप लिया है, आप कटोरी से माप के ले सकते हैं, आधी कटोरी। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा चीनी जब मेल्ट हो जाएगा उसके बाद हम इसे फ्लेम को लो करके पकाएंगे। अभी मैंने हाई, अभी मैंने फ्लेम को हाई रखा है। अब इसमें और दो चीज़ें ऐड करेंगे, वो है काजू का पाउडर। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच काजू का पाउडर लिया है। आप चाहें तो दरदरा कूट के भी डाल सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच बादाम का पाउडर। तो ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो आप इसके बगैर भी बना सकते हैं। क्या बच्चे लोग ये काजू बादाम नहीं खाते मेरे घर में, इसलिए मैं यहाँ पर पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहें तो काट के भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर तो सबके घर में मिल जाता है, ग्रोसरी शॉप पे आसानी से मिल जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप पाँच रुपये वाले जो पैकेट आते हैं, पाँच वाले दस वाले, वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं। आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। अब इन सबको डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स करना है और इसे हमें पकाना है जब तक ये आधा ना हो जाए, हमें इतना पकाना है। तो देखिए दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ये ठंडा होने के बाद भी काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। तो इसे रखते हैं साइड में थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। उसके बाद हम आगे की प्रोसेस करेंगे। आप यहाँ पे काजू बादाम का पाउडर नहीं डालना चाहते तो आप कॉर्नफ्लोर या आटा को थोड़ा सा घोल के दूध में डाल सकते हैं। जैसे आधी छोटी चम्मच अगर आपने आटा लिया है तो उसमें दो चम्मच दूध में घोल लें और उसे सेम प्रोसेस करके पका लें। तो देखिए दूध थोड़ा ठंडा हो गया है। अब इसे हम एक मिक्सी जार में डाल देंगे और इसे थोड़ा सा हम पीस लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ केसर। तो मैंने यहाँ पे आठ से दस केसर के धागे को पानी में भिगो के रख दिया था। आप चाहें तो दूध में भी भिगो के रख सकते हैं। और थोड़ी सी फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पे इलायची डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे। एक देखिए इस तरीके का गाढ़ा सा हमारा घोल बन के तैयार हो गया है। अब हमें कुछ नहीं करना है, बस इसे जमने के लिए फ्रिज में रखना है। तो इस तरीके के मेरे पास ये कप है, मैं इसमें इसे जमने के लिए रखूँगी। अगर आपके पास ये भी नहीं है तो आप गिलास में भी रख सकते हैं या फिर डिस्पोजेबल कप आते हैं उसमें भी रख सकते हैं। अब इसे कवर कर देते हैं अच्छी तरीके से कि इसके ऊपर आइस क्रिस्टल ना हो, बर्फ़ ना जमे, इसलिए इसे सिल्वर फॉल या किसी भी प्लास्टिक से इसे ढक दे अच्छी तरीके से।
तो इसी तरीके से मैंने ढक दिया और ये थोड़े से बचे थे, मैंने शॉर्ट्स ग्लास में डाल दिए हैं। अब इसे भी ढक देते हैं और इसे फ्रिज में कम से कम मैं रात भर के लिए रख रही हूँ। आप चाहें तो छः से सात घंटे के लिए भी रख सकते हैं, पर मेरा सबसे अच्छा ऑप्शन है कि मैं रात भर फ्रिज में रखूँ इसे। इसे अच्छा सेट हो जाता है आइसक्रीम। तो देखिए आइसक्रीम तैयार है, अच्छी तरीके से सेट हो गया है। मैं आपको खोल के भी दिखाती हूँ। तो देखिए कितनी अच्छी सेट हुई आइसक्रीम हमारी। कोई कह नहीं सकता कि हमने इसे सिर्फ दूध और काजू बादाम से बनाया है। और मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ कि कितनी इजीली ये कट जाएगा, आसानी से कट जाएगा। इसके अंदर बिल्कुल भी आइस नहीं जमा है। आप एक बार ज़रूर इसे बना के देखें और अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक तो आप दे ही दें। आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करें और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि मेरी recipe आपको कैसी लगी और कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़े से टूटी फ्रूटी डाला है, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो पिस्ता काजू बादाम कुछ भी आप डाल के खा सकते हैं। ये ऐसे भी बहुत अच्छी बनी है। देखिए मैं आपको निकाल के भी दिखाती हूँ। तो देखिए कितना क्रीमी बना है हमारा Matka kulfi. कोई कह नहीं सकता कि हमने इसे बिना क्रीम का बनाया है और बिना कॉर्नफ्लोर के बनाया है। तो सिर्फ दो तीन चीज़ों से हमने कितनी अच्छी आइसक्रीम बना ली। वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें। मैं मिलती हूँ नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।